Welcome back to NB Learning. Uh, kindly subscribe my channel uh, for boiler related videos. Uh, हम कर रहे हैं इस्माइल आबद की book FPS system chapter number four equivalent evaporation page number है बहत्तर सेवेंटी टू क्वेश्चन नंबर है ग्यारह। एक BOILER का चूल्हा जो है यानी कि उसका जो फर्नेस है वो ट्वेंटी फोर मुरब्बा फिट है और इसमें पंद्रह पाउंड कोयला फ़ी पाउंड घंटे के हिसाब से जलता है। अगर कोयले की कुल मिकदार ग्यारह हज़ार दो सौ हो तो BOILER को भाप बनाने की जो कैपेसिटी है वो मालूम करें, जबकि BOILER की एफिशिएंसी जो है वो सिक्सटी थ्री परसेंट है। ये हमारे पास सवाल है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कोयले का ख़र्च फ़ी घंटा। अब हमने <clears throat> ये मालूम करना है कि हमारा कोयला जो है वो पर आवर जो है वो कितना कंज्यूम हो रहा है। तो ये मालूम करने के लिए कि हमारा कोयला एक घंटे में कितना जल रहा है, यानी कि जितना फर्नेस का एरिया है उस हिसाब से हमने मालूम करना है। तो फर्नेस का जो एरिया है वो 24 फीट स्क्वायर है। तो 24 को हम मल्टीप्लाई कर देंगे 15 के साथ, जो कि वो कह रहा है कि एक मुरब्बा फिट अगर हमारा फर्नेस का साइज़ हो तो 15 पाउंड स्टीम पैदा होती है, और अगर 24 हो तो आप 24 से मल्टीप्लाई कर दें। तो 24 से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 360 पाउंड जो है हमारी स्टीम पैदा होगी 24 मुरब्बा फिट से। अब हमने क्या करना है, इस 360 को मल्टीप्लाई कर देना है बी टी यू के साथ। तो हमारे पास क्या आ जाएंगे, जितनी स्टीम जनरेट हुई यानी कि 360 पाउंड स्टीम की हमारे पास टोटल बी टी यू आ जाएगी। Four zero three two triple zero जो है हमारे पास क्या आ जाएगी, जितनी स्टीम जनरेट हुई यानी कि 360 पाउंड जो स्टीम जनरेट हुई उसका जो है हमारे पास बी टी यू आ जाएंगे। अब क्योंकि वो कह रहा है कि एफिशिएंसी तो तिरसठ परसेंट है, तो आपने इसको मल्टीप्लाई कर देना है पॉइंट सिक्स थ्री के साथ या sixty three dividing by hundred करके मल्टीप्लाई कर देना है four zero three two triple zero के साथ। जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा two five four zero one six zero B T U. तो टोटल बी टी यू तो आए थे four zero three two triple zero, लेकिन क्योंकि एफिशिएंसी सिक्सटी थ्री परसेंट है तो आपने इसका सिक्सटी थ्री परसेंट लेना है, जो कि बनेगा two five four zero one six zero B T U. And पे आपने EVAPORATION कैपेसिटी मालूम करनी है। तो एवापोरे-, याद रहे कि EVAPORATION कैपेसिटी मालूम करने के लिए 970 पे डिवाइड करते हैं, और अगर एच पी मालूम करनी हो तो चौंतीस इशारिया पाँच पे करते हैं। 970 पे जब आप डिवाइड करेंगे तो two six one seven point nine one आपके पास जो है ये आ जाएगी EVAPORATION capacity pounds per hour में।